Hello and welcome friends, मैं हूं आकाश कोटनाला, आप देख रहे हैं computer world tips and tricks channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरह से हम ऑनलाइन ट्रेन में अपना खाना बुक कर सकते हैं। हम लोग ट्रेन में सफ़र करते हैं लेकिन हमें अपने मनपसंद का खाना नहीं मिल पाता, या तो फिर हमें घर से ले के जाने की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अगर जो सफ़र लंबा होता है तो घर से खाना ले जाया हुआ ख़राब हो जाता है, जिस कारण से हमें हमारी इच्छा होती है कि हम ऑनलाइन ही बुक करें और अपने मनपसंद का खाना बुक करें जो कि हमारे हमें हमारे सीट पर ही मिल जाए। अगर जो आप लोग सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि किस तरह से अपना फूड ऑनलाइन बुक करते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक का देखते रहें। लेकिन ये सब शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर जो आपने अभी तक अपना computer world tips and tricks channel subscribe नहीं किया है तो इसी तरह की और भी वीडियोस देखने के लिए आप ये चैनल अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। आप यहाँ पर वीडियोस में आएंगे तो आपको यहाँ पर साढ़े चार सौ पाँच सौ वीडियोज यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। आप यहाँ पर आ सकते हैं, कुछ नया सीख सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर जो आईआरसीटीसी की जो एप्लीकेशन है वो हमने यहाँ पर इंस्टॉल की हुई है। आप यहाँ पर अगर जो आपने ये इंस्टॉल की है आ, तो अगर जो आपका यहाँ पर लॉगिन आईडी है तो आप लोग यहाँ पर लॉगिन आईडी यहाँ पर यूज़ करके अपना भोजन आ, आ, खाना बुक कर सकते हैं, या फिर जो इसकी जो वेबसाइट है वहाँ से भी आप लोग खाना बुक कर सकते हैं, या फिर जो ये बुक मील इसकी जो दूसरी जो एप्लीकेशन है इसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके डायरेक्ट अपना फूड बुक कर सकते हैं। मेरे पास यूज़र आईडी है तो मैं यहाँ पर यूज़र आईडी से यहाँ पर अपना यहाँ पर खाना बुक करूँगा। तो मेरी जो यूज़र आईडी है, जो पिन है, वो मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पर लॉगिन इस पर क्लिक करूँगा। लॉगिन पर क्लिक करते ही मेरा जो यहाँ पर जो अकाउंट है वो यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। अब यहाँ पर किस तरह से हमें बुक करना है, किस तरह से हम इसको ऑनलाइन बुक कर सकते हैं, सब कुछ हम यहाँ पर पेमेंट करके यहाँ पर देखने वाले हैं। ये सब के बारे में हम यहाँ पर बात नहीं करेंगे। हमें अपना खाना बुक करना है तो हम यहाँ पर बुक मील इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद जो ये बुक जो ये पेज है यहाँ पर लोड हो रहा है। इसके बाद हमें यहाँ पर अपना पीएनआर नंबर यहाँ पर टाइप करना है। अगर जो आप यहाँ पर पीएनआर नंबर यहाँ पर टाइप कर लेते हैं तो आसानी होता है, हाँ हमें डायरेक्ट हमें हमारी ही सीट पर ये खाना मिल जाए। तो यहाँ पर हमने जैसे पीएनआर नंबर यहाँ पर ले लिया, उसके बाद हम यहाँ पर एरो बटन पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि हमारी जो ट्रेन है वो यहाँ पर आ जाती है। और टाइमिंग डेट यहाँ पर हमें मिल जाती है, ट्रेन नंबर यहाँ पर है, पीएनआर नंबर यहाँ पर है और बोर्डिंग यहाँ पर कहाँ से है वो हमें यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ पर पीएनआर नंबर से डाल पीएनआर नंबर डालने से ये फ़ायदा यहाँ पर ये हुआ कि जितने भी स्टेशन बीच में आएंगे, हमारे सफ़र के दौरान जितने भी स्टेशन बीच में आएंगे वो सब हमें यहाँ पर मिल जाते हैं। कहाँ पर हमें खाना बुक करना है वो हम यहाँ पर कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमें टाइमिंग के हिसाब से, जैसे कि गाज़ियाबाद में यहाँ पर साढ़े आठ पी एम पर यहाँ पर पहुँच रहा है तो साढ़े आठ बजे तो कोई खाना नहीं होता। हज़रत हज़रत निज़ामुद्दीन में यहाँ पर नौ इकतीस पर यहाँ पर पहुँच रहे हैं, ग्यारह मिनट लेट भी है लेकिन चलेगा। तो हम यहाँ पर यानी कि दस बजे यहाँ पर अपना खाना यहाँ पर चाहते हैं तो हम यहाँ पर हज़रत निज़ामुद्दीन को यहाँ पर चूज़ कर लेते हैं। आपको यहाँ पर अपने हिसाब से यहाँ पर चूज़ कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर मिनिमम और मैक्सिमम यहाँ पर रेट हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पर अपने हिसाब से यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर चाहता हूँ सिक्सटी रुपीज़ यहाँ पर मैं मिनिमम जिसका चार्ज है वो मैं यहाँ पर चाहता हूँ, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। इस पर क्लिक करते ही हमारे सामने यहाँ पर जो भी जो खाना है वो सब के सब यहाँ पर आ जाते हैं। जो भी आपको अपने हिसाब से बुक करना है वो आप यहाँ पर बुक कर सकते हैं। आ, हम यहाँ पर नीचे की ओर आएंगे, यहाँ पर आप लोग देखेंगे वेज और नॉन वेज हमें यहाँ पर सब कुछ मिल जाता है। आप यहाँ पर अपने हिसाब से यहाँ पर सेट कर सकते हैं, चूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर चाहता हूँ पनीर कड़ी और राइस और पराठा दो पीस, मैं यहाँ पर ये चाहता हूँ तो मैं इसको यहाँ पर ऐड करूँगा। इसको हम यहाँ पर प्लस भी करेंगे तो यानी कि इसको बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन मुझे एक ही पीस यहाँ पर चाहिए और साथ साथ में मुझे यहाँ पर चाहिए आ, पानी, तो मैं यहाँ पर रेल नीर इसको भी यहाँ पर पानी को भी यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। ये दोनों चीज़ें मैंने यहाँ पर ऐड कर ली हैं। अब यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर ये आ चुका है। अब यहाँ पर हमें क्लिक करना है प्लीज़ ऑर्डर। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें अपना नाम यहाँ पर टाइप करना है, Mobile नंबर यहाँ पर टाइप करना है, email ID, alternate mobile number और यहाँ पर कुछ हमें यहाँ पर मैसेज यहाँ पर टाइप करना है। और यहाँ पर आप लोग देखेंगे सब कुछ हमें यहाँ पर हमारी सीट्स वगैरह सब कुछ यहाँ पर आ चुकी है। तो हम ये सारी डिटेल्स यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं। तो जैसे कि हमने यहाँ पर ये सारी डिटेल्स यहाँ पर फिलअप कर ली हैं। इसके बाद हमें यहाँ पर सेव एंड कंफर्म इस पर क्लिक कर लेना है। और यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर हमें फिर यहाँ पर पूरी डिटेल्स यहाँ पर हमें नज़र आ रही है। यहाँ पर आप लोग इसको फिर से यहाँ पर एडिट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ पर हमें टोटल अमाउंट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अगर जो आपके पास कोई कूपन यहाँ पर है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास यहाँ पर कुछ भी कोई भी कूपन यहाँ पर नहीं है। हम यहाँ पर कंफर्म इस पर क्लिक करेंगे। कंफर्म पर क्लिक करते ही हमें यहाँ पर पेमेंट वगैरह यहाँ पर करनी है। हम यहाँ पर इसको कैश ऑन डिलीवरी भी कर सकते हैं या फिर इसकी पेमेंट अभी हम यहाँ पर कर भी सकते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ इसकी पेमेंट मैं यहाँ पर अभी कर लूँ। तो मैं यहाँ पर अपना कार्ड यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद हम यहाँ पर नीचे की ओर यहाँ पर जाएंगे और पे इस पर क्लिक करेंगे।
और इसके बाद ये हमें यहाँ पर ऑप्शन दे रहा है कि हम किस तरह से अपना पेमेंट यहाँ पर करना चाहते हैं, कार्ड के हिसाब से, नेट बैंकिंग या फिर ई वैलेट, जो भी आप यहाँ पर यूज़ करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर तो यहाँ पर सर्वप्रथम मैं यहाँ पर अपना कार्ड यहाँ पर ले लेता हूँ। कार्ड हमें यहाँ पर ले लेना है और इसके बाद जो हमारा जो एटीएम कार्ड है उसके नंबर्स हमें यहाँ पर फिलअप करने हैं। ये सब हमें यहाँ पर करना है। कार्ड होल्डर का नाम यहाँ पर टाइप करना है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर टाइप करनी है। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। तो जैसे कि ये सारी डिटेल्स हमने यहाँ पर फिलअप कर ली है। इसके बाद हमें यहाँ पर पे इस पर क्लिक कर लेना है। पे पर क्लिक करते ही यहाँ पर ये आपको दिखा रहा है कि कितना यहाँ पर हमें इसका अमाउंट यहाँ पर पे करना है। मैं यहाँ पर आप लोगों को बता दूं कि अगर जो आप लोग नेट बैंकिंग से करेंगे तो यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा। अगर जो आप कार्ड से करेंगे तो इसका कोई भी चार्ज आपको एक्स्ट्रा नहीं देना होगा। हम यहाँ पर कंटिन्यू इस पर क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करते ही हमारे रजिस्टर Mobile नंबर पर एक वन टाइम पासवर्ड सेंड कर दिया जाएगा। वो वन टाइम पासवर्ड हमें यहाँ पर फिलअप करना होगा। उसके बाद हमारा जो भोजन है, जो खाना है वो बुक हो जाएगा। तो हम थोड़ी यहाँ पर वेट कर लेते हैं और उसके बाद जो हमारे Mobile नंबर पर जो वन टाइम पासवर्ड जो आया है वो हमें यहाँ पर टाइप करना है। और ये सब करने के बाद हमें यहाँ पर सबमिट बटन इस पर क्लिक कर लेना है। सबमिट बटन इस पर क्लिक करते ही हमारा जो ये प्रोसेस है ये सारी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी। तो इसके लिए भी हम यहाँ पर थोड़ी यहाँ पर वेट कर लेते हैं। तो इसके बाद जैसे कि आप लोग यहाँ पर देखेंगे कि हमारा जो खाना है वो यहाँ पर बुक हो चुका है। यहाँ पर ऑर्डर प्लेस्ड यहाँ पर हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अगर जो आप इसको कैंसिल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कैंसिल भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें अपना जो खाना है वो ऑनलाइन बुक कर लेना है। मुझे यकीन है कि आप लोग यहाँ पर सब कुछ समझ चुके होंगे। अगर जो आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक करके जरूर जाएगा और अगर जो आपके पास हमारे लिए क्वेश्चन है, कोई सुझाव है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में टाइप करके जरूर भेजिएगा। तो कहीं जाएगा नहीं, बने रहिए computer world tips and tricks channel के साथ और सीखते रहिए और देखते रहिए computer world tips and tricks channel. Thanks.